Which of these is a false statement? इन चारों में गलत स्टेटमेंट कौन है इसका पता हमें लगाना है। सबसे पहला स्टेटमेंट कह रहा है our sense of touch is not always a reliable guide to the degree of hotness of an object. कोई ऑब्जेक्ट कितना गर्म है, उसका टेम्परेचर कितना है, इसका पता केवल हम लोग इसको छूकर नहीं लगा सकते हैं। दूसरा स्टेटमेंट कहता है temperature is a measure of the degree of hotness of an object. कोई ऑब्जेक्ट कितना गर्म है इसका पता हम लोग उसके टेम्परेचर को देखकर लगा सकते हैं। तीसरा स्टेटमेंट कहता है thermometer is a device used for measuring temperatures. Thermometer का इस्तेमाल करके हम लोग किसी ऑब्जेक्ट का, किसी बॉडी का टेम्परेचर मेजर कर सकते हैं। और चौथा ऑप्शन कहता है नन ऑफ these, कोई ऑप्शन गलत नहीं है। तो यहाँ पर चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा क्योंकि ऑप्शन नंबर ए भी सही है, इसमें भी सही बात लिखा है, ऑप्शन बी में भी सही बात लिखा है और ऑप्शन सी में भी सही बात लिखा है। इसीलिए यहाँ पर हम लोग ऑप्शन नंबर डी को टिक करेंगे।